इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन में Pendrive कनेक्ट करते हैं ओटीजी केबल की मदद से, बट Pendrive कनेक्ट करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से एरर आता है, issue with SanDisk USB drive, या यहाँ पर जो भी आपकी USB drive होगी वो नाम लिखकर आता है और Tap to Fix इस तरीके से लिखकर आता है। आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर इस तरीके से एरर आता है, फॉर्मेट this USB drive, और यहाँ पर इस तरीके से लिखा होता है। तो देखिए, जो आपकी USB drive होती है, हो सकता है इसमें आपका इंपॉर्टेंट डेटा हो, जैसे वीडियो हो आपकी, कोई फोटोज हो या फिर कोई डेटा हो, तो आप फॉर्मेट नहीं करना चाहते अपनी USB drive को। अगर फॉर्मेट करेंगे तो सब डिलीट हो जाएगा, तो आप फॉर्मेट नहीं करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपका USB drive connect हो जाए और आपका जो भी डेटा है आप वो देख पाएं। तो कैसे करें, चलिए यहां पर ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले इसे आप कैंसिल कर दें। कैंसिल कर दिया आपने। इसके बाद आपको प्ले स्टोर में जाना है और यहां पर सर्च करना है, देखिए ध्यान से, NTFS hard disk reader for mobile, इस तरीके से आप सर्च कर लें। ठीक है, अब आपको यहां पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, USB बाय पैरागॉन की एक एप्लीकेशन दिखाई देगी, ये वाली। क्लिक करें इस पे और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें। देखिए इंस्टॉल होते होते साथ ही ओपन कर ले इसे। यहां पर टर्म्स एंड कंडीशन मांगेगा तो जल्दी जल्दी स्वाइप करके अग्री कर लें, अग्री कर लें। ठीक है, और यहां पर एक परमिशन मांगेगा USB बाय पैरागॉन की। ठीक है, तो आपको परमिशन दे देनी है। ठीक है, ओके कर देना है। यहां पर यूएसबी से ये कनेक्ट होने लग जाएगा। ठीक है, अब आपको यहां पर रिसीव न्यूज पे I don't want पे क्लिक कर देना है। अब ओपन और माउंट का ऑप्शन आएगा, तो जैसा मैं कर रहा हूं मुझे फॉलो करते जाइए। माउंट पे आपको क्लिक करना है। यहां पर कुछ ये पैसे वैसे की बात करेगा तो आपको डरना नहीं है, आप फ्री ट्रायल यूज कर सकते हैं। तो स्टार्ट ट्रायल पे क्लिक करें और साइन इन विथ गूगल पे क्लिक कर दें। ठीक है, तो आप अपना गूगल अकाउंट यहां से चुन ले जिस पे भी आपको चाहिए। तो मैं गूगल अकाउंट अपना चुन लेता हूं। ठीक है, फिर यहां पर परमिशन मांगेगा तो अलाउ कर दें। अलाउ करने के बाद अब यहां पर ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करें तो ये आपको बोलेगा आपको एक और एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है टोटल कमांडर। तो ओपन गूगल प्ले पे क्लिक करना है और प्ले स्टोर खोल लेना है क्लिक करके। तो ये एप्लीकेशन यहां पर आपको दिखाई दे जाएगी। तो ये एप्लीकेशन आपको यहां पर दिखाई दे जाएगी, इसे इंस्टॉल कर लें।
ठीक है, यहाँ पर इंस्टॉल कर लें और इंस्टॉल होने के बाद इसे ओपन कर लें। यहाँ पर इसे एक्सेप्ट कर दें, अलाउ कर दें। ठीक है, ये करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से यूएसबी बाय पैरागॉन सॉफ्टवेयर दिख जाएगा। तो बस आपको इस पर क्लिक करना है। यही आपकी यूएसबी है। ठीक है, देखिए आपकी ये यूएसबी स्टोरेज है, इस पर आप क्लिक करें, आपके जो भी यूएसबी में फोल्डर्स होंगे आपको दिख जाएंगे। और देखिए यहाँ पर मेरी कुछ इमेजेस थी, तो इस पर क्लिक करके मैं इमेजेस दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये इमेजेस थी, और कुछ है कि नहीं देखता हूँ मैं, और कुछ मैंने रखा नहीं था, मैंने सिर्फ इमेजेस ही रखी थी। तो आप देख सकते हैं ये इमेज है। तो आप डायरेक्ट यहाँ से इसे ओपन नहीं कर सकते हैं, आपको क्या करना होगा, इस पर लॉन्ग प्रेस करना है। जो जो काम की चीज़ें हैं आप उसे कॉपी कर लें या मूव कर लें। कॉपी पे क्लिक करें और यहाँ पर क्लिक करके अपने मनपसंद फोल्डर पे आप सेलेक्ट कर लें या दो डॉट पे क्लिक करें। अब जो भी आपका फोल्डर है जहाँ पर भी आपको सेव करना है या कॉपी करना है या मूव करना है, उस पर क्लिक करें और ओके करें, वो आपका पहुंच जाएगा वहां पर फ़ोन की स्टोरेज में। तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।